Hey guys, this is Udkarz and you watching Tech Udkarz तो friends, आज का जब वीडियो है, वो Arduino Tutorial Part 10 पर है So friends, आज जब वीडियो है, उसमें मैं DoorBear Alarm with using of Arduino and IR sensor का project ले के आया हूँ So friends, आज की वीडियो है, मैं सारे coding का रहे, programming के details उसके और कैसे कैसे program करते हैं, वो सारे बताने वाला हूँ So friends, इस वीडियो को पूरा देखिएगा, यह तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, और आपका Arduino भी खराब हो सकता है और सबसे पहले अगर अपने चैनल को मैं सिस्क्राइब नहीं किया है, तो सिस्क्राइब कर दे, बेल आइकन को देबा दे, और लाइक कर दे, और अपने सारे friends के साथ सेयर कर दे, जो friends ऐसे ऐसे project मिलाने का सोच रहे हैं और बना नहीं पा रहे है, तो friends, चलिए सुरू करते अपने project की होड़, तो friends, देखते हैं कौन कौन से इसमें component का यूज करना है, तो जैसे कि आपको Arduino Uno हमीसा यूज करना होगा, एक buzzer यूज करना है, ये active buzzer है, आप इसके जिए पैसी buzzer भी यूज कर चाहिते हैं, तो मैं अंतर बता दू कि active buzzer और passive buzzer में अंतर क्या होता है, तो as active buzzer जो होता है, वो एक ही sound निकालता है, और आप उसका rhythm change नहीं कर सकते हैं, और लेकिन passive buzzer में आप उसका rhythm और beeping का time per timing change कर सकते हैं, आप उसका, जैसे एक type का song play कर सकते हैं, as a use of passive buzzer, और इसे आप लोग use नहीं कर सकते हैं, जैसे मैंने speaker यूज किया था वैसे ही passive buzzer का क काम होता है, वो speaker के तरह काम करता है, तो यह है active buzzer, तो एक ही sound निकालता है, यह है IR sensor, तो इस में market में दो तरह का IR sensor आते हैं, एक 3 pin वाले, एक 4 pin वाले आते हैं, ठीक है, तो मैं बताता हूँ 3 pin और 4 pin में क्या अंतर है, so 3 pin में, as a, आप देख सकते हैं, आप यहाप आपको 3 pin मिलती है, ground, vcc, और output, ठीक है, so, जो ground होती है, वो ground जाती है, vcc, vcc, जाती है, जो output होती है, वो digital output होती है, मतलब, यह जो pins है, वो digital pins में जाहेगी, ठीक है, यह देख सकते हैं, digital pins होती है, लेकिन यह जो 4 pin वाले जाती है, इसमें एक और pins होती है, जो की होता है, आपको दि तो देख सकते हैं आपको आगे बताऊंगा कि इसका यूज क्या है अनलोक और डिजिटल आउटपुट के लिए ठीक है तो आए चलते हैं आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं आपको जो सरक्रीट डियग्राम दूँगा वो लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक है उससे आप उस और रडीन॓ं को एक साथ कनेक्ट कर लीजेगा तो मैं आपको दिखाता हूं कि आगे कैसे करना है कि तो और कुछ इस तरह के का सरक्रीट डआग्राम का कनेक्शन होगा तो मैं बता दूँगिंगा कैसे कनेक्शन करना है तो सबसे पहले आपको इस इसमें IR sensor जो है, इसमें output जो है, वो four number pin से attached है, और VCC ground यहाँ पर attached है, और इसमें का positive wire है, वो मैंने 30 number pin से define किया होगा, और यहाँ पर मैंने एक calorie लगाती है, और ground जो है, ground जैस उसके bugle में आता है, तो वहाँ पर attached कर दिया और इसका ground दिया और यहाँ पर attach कर दिया, यहाँ यहाँ पर दो ground होती है और एक VCC होती है और एक VCCN होती है ठीक है तो मैं बता रहा था कि यह 4-pin वाले IR sensor और 3-pin वाले IR sensor में क्या आंतर है तो मैं बता दूँ जो इसमें ground होती है वो डिजिटल आउट होती है और इसमें analog वाली होती है और digital वाली होती है तो मैं बताऊं कि यह जो होती है sensor अगर आपको analog में लेना है analog का मैं पहले वीडियो बनाया था पहले tutorial में कि analog भी नाज़ा आपको number देता है मतलब एक टेप का 0 से 25 तक आप value set कर सकते है तो अगर मैं इसमें analog में power दूँ तो इसका जो power है यह distance के लिए हो जाएगा तो आप इस नई distance पर काम कर सकते हैं या इतना distance पर ही work करेगा उससे आएक के distance पर ही work नहीं करेगा तो आप उस तरह के project भी बना सकते हो अगर चार पिन वाले IR sensor है तो और अगर यह एक पिन वाली है तो output के वल होगी तो उसमें digital output के वल दिखाएगा तो इसमें होगा यह कि आप कितना भी दूर हो अगर यह IR sensor जो resistance है variable resistance तो आप उसका जितना भी आप distance manage करोगे ठीक है जितना भी आप उसका distance manage करोगे अगर यह LED glow होती है इसके मतलब कि इसमें signal आ रही है तो अगर glow हुई तो जलेगा आप चाहेए कितना भी इसके दूरी distance हो ठीक है तो इसके लिए है तो यह एक type का high low मतलब on या off का command digital से आता है और analog से 0 से 255 तक का value set कर सकते है अनलोक वाले पिन से और डिजिटल वाले पिन से आप Q01 इनपूट कर सकते है तो यह हुई अब चलते हैं फोन की स्क्रीन पर फिन मैं दिखाता हूं कि इसके circuit रहे रहा और उसके बारे में मैं बताऊंगा अच्छे से तो फ्रेंच चलते हैं उसके application में इसका नाम है ArduinoDino सो यहाँ पर open करते हैं यह आपको playstore से free में अब लेबल है आप वहां से download कर सकते हो यह खुलने में तो टाइम लेता है ठीक है तो यह कुछ इस तरह का interface होता है इसका मैं आपको दिखा दूँ तो यह उस तरह का interface है कुछ अब यह जो होती है यह जो होती है यह वर्किंग स्पेस होती है यहाँ पर आपको कोडिंग लिखना होता है यहाँ पर कोडिंग लिख सकते हो जो भी आपको कोडिंग का प्रोग्राम आपको बनाना है उसके कोडिंग लिख सकते हो यहाँ से आप और यह जो होती है यह होती है सारे actions है यहाँ पर save का action है यह compile का है यह uploading का है यह serial monitor है और यहाँ पर और सारे options है मैंने बहुत सारे ऐसे वीडियो डाल चुका हूँ Arduino Tutorial पर पहले पार्टे मैंने इसके बारे बहुत अच्छे सा introduction दिया है तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हो मैं description में link डाल दूँगा और ऐसे बहुत सारे वीडियो डाल बना चुका हूँ अच्छे उसका मैं description में link डाल दूँगा आप वहाँ से जाकर देख सकते हो ठीक है तो आए दिखाता हूँ क्या करना होगा आप चलते हैं फाइल को इसमें डाल लेते हैं ओपन कर लेते हैं रिशिंट तो यह है इसका फाइल कोड मैं दिखा दो इसमें क्या-क्या यूज करना है तो जैसे कि अब देख सेकते हो यहाँ पर मैंने वाइड सेटप यूज किया है वाइड सेटप मैं दो पीन मैंने डिफाइन किया है एक पीन 13 और एक पीन 3 आउटपुट के लिए यूज किया है, so pin 13 जो होगा, इसका output होगा, जो कि मैंने यहाँ पर डाला है, यह output इस speaker के लिए यूज होगा, ठीक है, और pin 3 जो होगा, वो IR sensor का output है, so यह output कर रहा है, तो यह receive करेगा, यह send कर रहा है तो यह receive करेगा so send का मतलब हुआ out और input का मतलब हुआ receive so यह input यहाँ पर डालेगा फिर serial भी गए ने यूज किया इसमें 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 डिस्टेंस दिखाएगा कि कितना डिस्टेंस पर यह sensor read किया so यहाँ पर distance दिखाएगा digital write 3 digital write 3 pin है वो अगर high होता है so मतलब यह pin मतलब detect करता है value को then digital write 13 pin जो होगी digital write 13 pin जो होगी वो high हो जाएगी so यहाँ पर current आना flow हो जाएगा और जैसे ही आना flow होगा फिर 10 second का delay होगा फिर 13 pin फिर high होगी और फिर delay होगा 500 मतलब 5 minutes 5 seconds का so Arduino के language में 1,000 का मतलब होता है 1 minute and 5,000 का मतलब होता है 5 seconds ठीक है so यह हो गई अब off command भी डालना होगा so off command के लिए आपको नीचे आना होगा so मैं दिखाऊं off command में आपको देख सकते हैं लिखा होगा else अगर if मतलब का अगर unfit होगा नहीं तो digital write जो होगा 13 pin low रहेगा और 10 seconds का delay रहेगा ठीक है so यह command बहुत simple सा command है आप इसको type करें भी सकते हो और यह जो green वाली होती है मैं आपको एक और चाहिए दिखा दूँ यह जो green color की जो दिख रही है वो होती है comment so आप अपना बारे में detail दे सकते हो या हर एक command के बारे में detail दे सकते हो कि इस command का क्या use है और इस command का क्या क्या use है so आप double slash का भी use कर सकते हो और slash start और open हो गया और start slash करके close कर सकते हो ठीक है अब चलिए इसको upload करते हैं तो उसके lab को otg चाहिए जो आपके phone में support करती है और इसको मैं phone से attach कर लेता हूँ तो मैंने इसको phone से attach कर लिया एक message आएगी usp device attached देख सकते हो एक message आईए अब इसको प्रोग्राम को upload करते है पहले compile करा जाता है इस प्रोग्राम को upload करने से पहले yes किया compile हो रही है compile finished हो चुकी है अब हम लोग इसको upload करते है uploading स्टार्ट होने से पहले एक और message आईग go करते है error दिखा दिया है फिर से upload करते है यह upload हो चुकी है प्रोग्राम कतम हो चुका है upload हो चुकी है अब चलते हैं camera के screen पर मैं फिर दिखाता हूं यह कैसे work कर रही है यह circuit चलते है camera के screen पर तो मैंने इसको phone से निकाल दिया है अब मैं इसको power bank से power दूँगा ठीक है इसको power bank से power देते है अब मैं दिखाता हूं आपको यह कैसे work करती है एक मिनट जैसे देख सकते हो यह दोनों IR sensors है मैं इसका work बता दूँ कैसे यह work करता है सबसे पहले आप देख सकते हो यहां पर 2 LEDs दी हुई है यह 2 LEDs होती है यह 2 LEDs होती है 2 LEDs यह 2 LEDs 2 LEDs आपड़ी जैजा IR transmitter यह रीसिवर के तरह काम करती है सो यह जो होती है white वाली यह infrared को send करती है और black वाली जो होती है infrared को receive करती है आपजेक्ट क्या होता है object की जो object होती है वो infrared और lights को reflect करती है सो अगर reflect करती है और यह black वाली sensor अगर absorb कर लेती है उस light को सो एक signal बनता है और यह signal जो होती है यह IC के थ्रूँ एक signal create होता है और यह signal जो create होता है वो output के थ्रूँ इस Arduino में attached होता है और Arduino के सब जो भी command में ने दिखाय था कि जैसे यह output में इसका output में जो ही value आईगी अगर high होती है then 13 pin जो होगी हो high हो जाती है सो यह आगर command है ठीक है और इसकी working process है ठीक है और यह variable resistance है यह जो दिख रहा है यह variable resistance है यह जो दिख रहा है कि आपको distance को manage करना है manage मतलब कि आपको दूरी देनी है मतलब कि आपको इतना दूर पर sense करना है कि इतना दूर पर sense करना है कि इतना दूर पर sense करना है वो इसके लिए है यह distance manage करती है अब देखिए मैं दिखाओं यहाँ पर देखिए यह नहीं cover करती है नहीं करती है नहीं करती है नहीं करती है नही भी object इसके सामने आता है ठीक है तो क्या होगा कि ये 5 second ये on होगा और 5 second तक ये speaker का buzzer जो होगा वो बचता रहेगा ठीक है तो मैं आपको दिखाता हूँ example मैं इस पर आया 5 second के लिए बजेगा और फिर रुख जाएगी फिर आया फिर 5 second के लिए बजेगी और फिर रुख जाएगी तो ये है project तो friends कैसा लगा आज का project comment में जरू दे और सारे जो code के details है और programs के details है और सरकी diagram में डिस्किप्शन में डाल दूँगा और आई button पर जरूर चेक कीज़े और और भी ऐसे अच्छे अच्छे project जो है अब लेबल है इस channel पर और मैं subscribe कर लिजे और भी ऐसे अच्छे अच्छे project आने वाले है अगले वीडियो में तो friends good bye बिलते हैं अगले वीडियो में और be safe